सो हेलो गाइस, तो पिछले पार्ट के लास्ट में हमने देखा था कि लीसिन फेंग हान एक जगह रेस्टोरेंट में गए होते हैं और फिर वहाँ से वापस जाते समय उन्हें एक ट्रेजर दिखाई देता है। वो दोनों उस ट्रेजर के पीछे जाने लगते हैं। हमारा आज का पार्ट उसी के बाद से स्टार्ट होता है। इस पार्ट के शुरू में हमें दिखाया जाता है कि फेंग हान और अंजलि एक माउंटेन के पास आकर वहाँ पे खड़े हो जाते हैं। वहाँ पहुँच करके फेंग हान अचानक से उस खाली जगह पर ग्रीट करता है और कहता है कि मुझे माफ़ कीजिए, मैं आपको यहीं पे छोड़कर चला गया था। ये सुनकर लीसिन कहती है कि पूरे डेमन क्लेन में सभी लोग सोच रहे हैं कि हाई चेन कहाँ पर है, लेकिन वो यहाँ तो मरे हुए यहाँ पे पड़े हुए हैं। तभी फेंगहान अपनी पावर से वहाँ की मिट्टी को हटाता है। मिट्टी हटाने के बाद वो दोनों देखते हैं कि वहाँ पर किसी की डेड बॉडी है ही नहीं। ये सब देख कर के लीसिन कहती है कि यहाँ पर तो कुछ नहीं है। तब फेंगहान तुरंत वहाँ पर मिट्टी भरता है और कहता है चलो यहाँ से। फेंगहान वहाँ से जाने लगता है, लेकिन लीसी वहाँ से नहीं जाती, बल्कि कहने लगती है कि यहाँ से तो हाईचेन की डेड बॉडी गायब है, क्या इसमें कुछ अजीब नहीं है? लीसिन की ये बात सुनकर के फेंगहान भी रुक जाता है और कहता है कि इसमें क्या अजीब है। तब लीसिन कहती है मुझे लगता है कि किसी डेमो ने यहाँ से डेड बॉडी निकाली है। अभी हमारे पास केवल एक ही रास्ता है, हमें उसे डेमोन को मार देना चाहिए और उससे डेड बॉडी वापस ले लेना चाहिए ताकि हम इन सभी चीज़ों को सीक्रेट रख सकें। लीसिन इतना कहकर चुप हो जाती है, लेकिन फेंगहान लीसिन की इस बात पर कहता है ये तो केवल तुम्हारी सोच है, ऐसा कोई ठोस सबूत नहीं है। और अगर सच में बॉडी डेविल द्वारा ले ली गई है और मैं जल्दी जल्दी वहां से अगर चला जाऊं तो भी उस बॉडी को ला पाना पॉसिबल नहीं है और तुम भी अपने आप को वहां फंसा दोगी। तुम सच में भलाई करना चाहती हो या फिर मेरे साथ खेल खेल रही हो? जिस पर लीसिन कहती है कि किसी का भला चाहो तो भी शक करता है। फिर फेंगहान वहां से जाने लगता है, जाते जाते कहता है ज़्यादा स्मार्ट बनने की ज़रूरत नहीं है। फेंगहान और लीसिन वहां से चले जाते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें मून को दिखाया जाता है जो अपने वायलिन के साथ बम्बू फॉरेस्ट में प्रैक्टिस कर रही होती है। तभी हम देखते हैं कि उसके आसपास कोई आ गया है जो कि उसे छुपकर भाग रहा था। जैसे ही मून ने उसको देखा उसने तुरंत ही अपने वायलिन से उसके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया, लेकिन उसको एक भी अटैक नहीं लगा। उल्टा उसने एक स्टोन से मून के ऊपर मार दिया। मून बिल्कुल भी हार नहीं मानती है, बल्कि उससे फाइट करने लगती है। वो बार बार अपने वायलिन से उसके ऊपर अटैक कर रही थी, लेकिन उसके अपोनेंट बार बार उससे बच जा रही थी, बल्कि वो मून को ही बार बार पीछे कर दे रही थी। उसके बाद मून वहां से भागकर फाइट करते हुए एक ब्रिज पर आकर खड़ी हो जाती है। तब हमें दिखाया जाता है कि वो अपोनेंट कोई नहीं बल्कि उसकी सीनियर सिस्टर है, जिनके ऊपर मून फिर से हमला करने लगती है, लेकिन वो आसानी से उसके हर एक अटैक से बच रही होती है। आखिर में उसके एक कदम पास में आकर खड़ी हो जाती है और वो जैसे ही अपना हाथ आराम से मून के ऊपर रखती है, मून उनके ऊपर फिर से टक्कर देती है, लेकिन इस बार भी मून की सीनियर सिस्टर उससे बचने लगती है। और तब हम देखते हैं कि मून बम्बू के टुकड़े काटकर अपनी सिस्टर के ऊपर अटैक कर देती है।
उसकी सिस्टर उनमें से एक बम्बू को पकड़कर उसी से मून के ऊपर अटैक कर देती है, जिसके मून बच नहीं पाती है। आखिर में वो ज़मीन पर आकर गिर जाती है। उसकी सिस्टर कहती है कि तुम फिर से हार गई। ये सुनकर के मून का दिमाग खराब हो जाता है और वो कहती है कि तुम मुझे क्यों परेशान कर रही हो, मैं सीनियर मास्टर से तुम्हारी शिकायत यहाँ पे करूंगी। जिस पर उसकी सिस्टर कहती है कि हाँ, मुझे भी सिस्टर के पास जाना है और उन्हें बताना है कि mountain and river ranking competition के पहले मेरे पास टेंथ लेवल बीस्ट बॉडी आ चुकी है और जब मैं उन्हें ये बताऊंगी तो वो तुम्हारी बात पर ध्यान नहीं देंगी और तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये सुनकर के मून कहती है कि तुम्हें अपनी छोटी बहन पर दया नहीं आ रही है, क्या तुम यहाँ पे वो थक गई हो? ये सुनकर के रूही की सिस्टर उससे कहती है कि चलो मैं तुम्हें हाफ डे का रेस्ट देती हूँ। ये सुनकर के मून बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती है और कहती है ठीक है, मैं फेंग खान के साथ खेलने जा रही हूँ। ये सुन के उसकी बहन कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी, लेकिन मून उससे कहती है पर अभी आपके लिए प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है, आप मेरे साथ टाइम वेस्ट मत करो। लेकिन उसकी बहन उससे कहती है कि आफ्टर ऑल फेंग हान ने तुम्हारी जान बचाई है, तुम्हारी बहन बड़ी बहन होने के नाते मुझे तो थैंक्स तो कहना होगा। उसके बाद मून और उसकी बहन फेंग हान के घर की तरफ जाने लगते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें फेंग हान का घर दिखाया जाता है। हम देखते हैं कि लीसिन एक रूम में बैठकर टाइम पास कर रही है और दूसरी तरफ फेंग हान cultivation कर रहा है और ड्रैगन एलिक्सर चेक कर रहा है। लेकिन हम देखते हैं कि ड्रैगन फेंग हान को वो एलिक्सर पकड़ देता है और फेंग हान से कहता है कि मैंने इसे अच्छे से चेक कर लिया है, इस एलिक्सर में कोई गड़बड़ी नहीं है, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसे तुम्हें ऑब्जर्व करना होगा। इसको ऑब्जर्व वहाँ पे करते टाइम अपने मन को शांत रखना होगा, जिससे कि आपकी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन एक बात तो कंफर्म यहाँ पे कर लीजिए कि क्या आप इसके बारे में सीक्रेट में आप किसी को नहीं बताएंगे। अगर तुम इसकी सूचना सीक्रेट में दे दो तो तुम्हारी थोड़ी रिस्पेक्ट हो सकती है। जिस पर फेंग हान कहता है अगर मैं सच्चा डिसिपल बन भी जाऊं तो फिर मैं एक साधारण पर्सन ही रहूंगा, मुझे ज़्यादा टेंशन नहीं पाना है, इसीलिए मैं इसे पब्लिक में नहीं बताऊंगा, लेकिन जब माउंटेन गेट कंपटीशन में सबको हैरान मैं करके रख दूंगा। इसके अलावा सीनियर सिस्टर भी fourth level of magical power पर पहुंच चुकी होंगी और उस समय मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा और ज़्यादातर जो मुझसे नफरत करते हैं उनको तो मैं उस दिन बताऊंगा कि मैं क्या हूँ। उसके बाद फेंग हान एलिक्सर की पावर को एक्सट्रैक्ट करने लगता है, लेकिन उससे ये नहीं हो पा रहा होता है। ये देख करके ड्रैगन उसके पास आता है और कहता है कि भले ही तुम सुपर नेचुरल पावर्स के सीक्रेट रिलम में पहुंच चुकी हो, लेकिन फाउंडेशन अभी बहुत ज़्यादा यहाँ पे वो पतला है। इतना कह करके ड्रैगन अपनी पावर से ऑब्जर्वेशन में हेल्प करता है, जिससे कि फेंग हान एलिक्सर की पावर को ऑब्जर्व करने लगता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम लीसीन को देखते हैं जो कि सोच रही होती है कि अभी वो लोग स्टार मैजिक पिल की पावर को ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहे हैं और उन लोगों का ध्यान मेरे पर नहीं है, ये सही समय है यहाँ से भागने का।
इतना कहकर के लीसिन दरवाज़ा खोलकर बाहर चली जाती है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम मून और मून की सिस्टर को देखते हैं जो कि रास्ते से जा रही होती है। आरूही बहुत ही ज़्यादा वो अपने खुशी मन से आगे बढ़ रही होती है, लेकिन तभी उसकी सिस्टर उसे रोकती है और वो दोनों लोग अटेंशन के साथ यहाँ पे वो खड़े हो जाते हैं और आसपास देखने लगते हैं। तभी मून आगे आकर यहाँ पे खड़ी हो जाती है और कहती है कि तुम कहाँ हो मॉन्स्टर, जल्दी से मेरे सामने यहाँ पे सरेंडर कर दो। उसकी ये बात सुनकर के लीसिन उन लोगों के सामने आती है और कहती है कि तुम लोग बहुत अच्छे स्टूडेंट लगते हो। लीसिन को देख कर के रूही कहती है कि ये तो, तो सच में डरपोक है और ये मुझे अच्छी भी नहीं लग रही है। उसके बाद उसकी सिस्टर उसके सामने आ जाती है और लीसिन से पूछती है कि तुम कौन हो, जिस पर लीसिन जवाब देती है कि मैं फेंगहान की मेड हूँ, तुम लोग यहाँ से चले जाओ। ये बात सुनकर के रूही कहती है कि तुम झूठ बोल रही हो, फेंगहान के पास कोई मेड कैसे हो सकती है, तुम्हें क्या लगता है मैं छोटी सी बच्ची हूँ। उसके बाद रूही की सिस्टर कहती है कि चलो ठीक है, चलकर फेंगहान से ही पूछ लेते हैं। लेकिन लीसिन कहती है कि पहले साबित यहाँ पे तुम लोग करो कि तुम लोग मेरे को पार करके जाने के लायक हो। इतना कह के रूही की सिस्टर और लीसिन के बीच फाइट स्टार्ट हो जाती है और हम देखते हैं कि मून भी अपने वायलिन से उसके ऊपर अटैक यहाँ पे कर देती है और वो उसके अटैक को रोकते हुए मून के एकदम ज़्यादा पास आ जाती है और वो मून के ऊपर अटैक करने वाली होती है। तभी वहाँ पर फेंग हान आ जाता है और लीसिन और मून के बीच में खड़ा हो जाता है। उसके लिए लीसिन दूर जाकर गिरती है, लेकिन मून की सिस्टर जो लीसिन पर अटैक करने वाली होती है वो गलती से फेंग हान को लग जाता है। फेंग हान उस अटैक को पूरी तरीके से सह तो लेता है, लेकिन उसे थोड़ी चोट लगी थी। उसके बाद फेंग हान सीनियर सिस्टर को कहता है कि ये एक विच है, इसे मैं जब भी अंडरग्राउंड ट्रेनिंग कर रहा था वहां से पकड़ा था, आप उसको मेरे लिए माफ यहाँ पे वो कर दे। तभी मून फेंग हान के पास आती है और कहती है कि मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही थी। इस पर फेंग हान कहता है कि हाँ मैं अब आ गया हूँ, अब हम लोग साथ में रहेंगे। उसके बाद सीनियर सिस्टर कहती है कि तुम्हारी मेड बहुत अच्छी है, लेकिन डेमन्स का टेम्परामेंट बहुत ज़्यादा गर्म होता है, तुम्हें इसे डिसिप्लिन में रखना होगा और मैंने जो गलती से तुम्हारे ऊपर अटैक यहाँ पे किया उसके लिए सॉरी। इस पर फेंग हान कहता है वो आपकी गलती नहीं थी। तभी मून लीसिन की ओर देखती है और कहती है कि डिमन सर्वेंट इतनी अकड़ू कैसे हो सकती है। उसके बाद वो सभी लोग फेंग हान के घर की ओर जाने लगते हैं। घर पहुंचने के बाद मून खेल रही थी और साथ ही उसकी सिस्टर और फेंग हान टेबल पर बैठे हुए थे जिन्हें लीसिन सर्व कर रही थी। तभी तभी सिस्टर अपने पास से एक एलिक्सर निकालते हुए कहती है कि ये एलिक्सर मुझे बाई चांस मिला है, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और किसी भी चोट को ठीक कर सकता है और अभी तुम्हें जो चोट लगी है इससे वो ठीक हो जाएगी। लेकिन फेंगान सोचते हैं कि सीनियर सिस्टर शायद आपको पता नहीं है कि लेकिन मैं सीक्रेट रिलम की मैजिकल पावर्स को पा चुका हूँ और इस एलिक्सर का मेरे ऊपर कोई काम नहीं है। इससे फेंगहान कहता है कि sister mountain and river ranking competition जल्दी आने वाला है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं इसे नहीं ले सकता। जिस पर सिस्टर कहती है कि तुम मेरी बात नहीं समझ रहे हो, मैंने बहुत ज़्यादा पावर का यूज़ किया है और तुम भी पहले जैसे स्ट्रांग नहीं हो, तो तुम्हें भी जो चोट मेरे द्वारा लगी है मुझे ही उसे ठीक करना होगा।
इससे पहले कि फेंग हान अब कुछ बोलता, मून वहां पर आ जाती है और जबरदस्ती वो एलिक्सर फेंग हान को दे देती है। मून के इंसिस्ट पर फेंग हान को एलिक्सर लेना पड़ता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें एक माउंटेन दिखाया जाता है जहां पर किनवी खड़ी होती है और बोलती है कि mountain and river ranking competition start होने वाली है, आप यहाँ पे वो कब बाहर आएंगी, मैं आपका वेट कर रही हूँ। इस पर किनवी कहती है तुम्हें और कुछ नहीं सोचना चाहिए, बस तुम्हें केवल कंपटीशन पर ध्यान देना है। रिवर और माउंटेन रैंकिंग के आधार पर ही हम सेक्ट का ध्यान आकर्षित यहाँ पे कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज पा सकते हैं। इस पर किनवी कहती है कि सिस्टर तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने कुछ अपने सबॉर्डिनेट बनाया है और हम लोगों ने एक दूसरे के फ़ायदे के लिए दूसरे की हेल्प करने का वादा भी किया है। मैं तो गारंटी ही टॉप टेन में होंगी। ये सुनकर के जेन सुई तुरंत ही उस केव से बाहर आती है और कहती है कि तुम दूसरों पर निर्भर कैसे हो सकती हो, अपने आप को स्ट्रांग बनाओ। इस पर किनवी कहती है कि जब वो सुपर नेचुरल पावर पा सकता है तब मैं क्यों नहीं। मेरी सिस्टर बहुत ज़्यादा पक्षपात है, मेरे और फेंग खान के बीच में, उसकी वजह से हम लोगों ने कितनी परेशानी फेस की है। यहाँ तक कि वो अपने आप को हमारे परिवार का भी मेंबर नहीं मानता और यहाँ तक कि वो जहरीला सूप भी उसी ने आपको दिया था। उससे पहले कि यहाँ पे किनवी बोल सके, जेन सोई उसे चुप करा देती है और यहाँ पे किनवी उसकी नहीं सुनती है और आगे बोलती है उसकी वजह से मैं बार बार मरते मरते बची हूँ, अगर मेरे सीनियर ब्रदर मेरी हेल्प ना यहाँ पे करते तो मैं यहाँ पे कब की मर चुकी होती। तुम और वो मिलकर तियानडू को कैसे हराती, अब से मैं भी कोई बात नहीं मानने वाली हूँ। इतना कह करके अब किनवी वहां से चली जाती है। उसके बाद जेनसुई भी अपने माउंटेन पर आ जाती है और कहती है तुम्हें अब दोस्त बनानी चाहिए क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी बहन अब तुम्हारी हेल्प नहीं करने वाली। यहीं पर हमारा आज का एपिसोड यहाँ पे खत्म हो जाता है। Stay tuned for the next episode. Thanks for watching.